तो गुड इवनिंग सभी को। उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी। एक बार कंफर्म कर देंगे सभी लोग, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और अब एकदम से वॉइस नहीं आएगी, फिर आ जाएगी, ठीक है, रुकना भी। अभी कंफर्म करना, अभी आ रही होगी ना, ठीक है, प्रॉपर होगी। तो आज हम लोग करेंगे जो कल फेस्टिवल टॉपिक पढ़ा था उसके एमसीक्यूज़ करेंगे। एंड एक चीज़ कि बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होने वाला है एक संडे को, ठीक है, तो उसको मिस मत करिएगा, ठीक है। तो मंडे से हम लोग कुछ रॉकिंग करने वाले हैं, एकदम मज़ा आ जाएगा सुन के आपको, ठीक है। तो संडे को वो अनाउंसमेंट होगा जो C P O, C H S L, तो वो मैं पहले C P O, C H S L के लिए, अभी इसलिए मैं टाइम ले रहा था कि और क्या दिमाग में उपज आ सकती है। तो अब जो आएगा, जो अनाउंसमेंट होगा, वो सिर्फ C P O, C H S L, selection post, J E, इन तक सीमित नहीं रहेगा। It will go beyond it. C G L, M T S, steno, जितने भी एग्जाम्स हैं सबके लिए वो रहेगा, ठीक है। एटलीस्ट सी जी एल के लिए भी वो रहेगा, मैं ये बोल सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो सभी को, संदीप, साक्षी, अभिषेक, आकांक्षा, रौनक डे, बिला, बिलाश सरकार, शुभम, निशा, स्नेहा, हम्म, रॉकिंग मोए मोए। <laughs> चलो तो स्टार्ट करते हैं। मोए मोए बहुत हो गया। पहला क्वेश्चन का आंसर करो, साथ साथ क्वेश्चन के आंसर भी देते रहो, है ना। सर एमसीक्यूज़ होंगे यहाँ। अब एक्चुअल में ऐसा नहीं कि सारे एमसीक्यूज़ यहीं पे होंगे, बट ये है कि थोड़े से जब बड़ा टॉपिक हो जाता है ना, तो फिर बड़ा टॉपिक जैसे जो हम बुक्स वगैरह करेंगे वो एमसीक्यूज़ के थ्रू ही करेंगे, तो वो यूट्यूब पे होगा। बट क्योंकि जब ये इस तरह से हम लोग कुछ टॉपिक्स कर रहे हैं अभी जो बड़े हो जाते हैं, जिसके क्वेश्चंस करना पॉसिबल हो नहीं पाता ना यूट्यूब पे। Daily ten minutes revision, okay, not okay. Sir डराओ मत, डरान, डरा, डरा रहा हूँ क्या मैं? मैं तो सर बर्नआउट सा फील हो रहा है, पढ़ाई नहीं हो पा रही ढंग से। हम्म, तो जब बर्नआउट फील होता है ना, जब मन नहीं होता पढ़ाई करने का, तब पढ़ाई कर लो, वही तो है असली बाजीगर, बाजीगर हो बाजीगर, ठीक है। जब, जब सबका मन अच्छा होता है तब तो पढ़ते ही हो, ठीक है, लेकिन जब मन अच्छा नहीं होता है तब पढ़ लो, तो उसके अलग ही मज़े है। चलिए, गुग्गा नवमी, तो गुग्गा नवमी से आपको याद आना चाहिए ना, लूर एंड गुग्गा नवमी, इस तरह से हमने पढ़ा था ना। तो ये कहाँ के हैं? हरियाणा के हैं, लिखा भी हुआ यहाँ पे, हरियाणा में सेलिब्रेट होते हैं।
And सब part of Punjab, Rajasthan, UP, Himachal. तो किसके क्या, किस चीज़ की वर्शिप करी जाती है? तो मैंने आपको बताया था गुग्गा टाइप लोग के जो होते हैं वो स्नेक की वर्शिप करते हैं ना। अच्छा, स्नेक को जो बोट होती है उसको स्नेक के फॉर्म में किस पर्टिकुलर फेस्टिवल में मनाते बनाते हैं और वो किस, उस फेस्टिवल को किस स्टेट में मनाते हैं, बताइए। Doul Utsav is primarily celebrated in this following state, Doul, ठीक है। तो ये भी थोड़ा अगर आप देखिए तो वेस्ट बंगाल टाइप का नाम नहीं, नहीं है जैसे पे वहाँ पे औ औ कर देते हैं हर नाम में, तो बिहार में तो करते नहीं, बिहार तो उस साइड है नहीं आपका, ठीक है। बिहार में तो आपको पता ही किस तरह की लैंग्वेज, महाराष्ट्र में भी नहीं होगा, ठीक है। महाराष्ट्र में जो अच्छा ज़्यादातर मैंने महाराष्ट्रियन लोगों में एक चीज़ देखी है कि कुछ कॉमन वर्ड्स उनके भी होते हैं, जैसे कि आ, पता नहीं मैंने एक दो लोग के साथ मतलब काम किया है ना, महाराष्ट्र के जो थे एक टाइपिस्ट थे हमारे, वो महाराष्ट्र के थे, क्या नाम था, नाम तो था लेकिन क्या बोलते थे, आ, आ, पता नहीं कुछ लास्ट में बोलते थे, मुझे याद नहीं आ रहा है। आ, ऐसा बोल के करने का ना, ऐसे करने का ना, बोल के करने का ना, <laughs> ऐसा करके कुछ बोलते थे। खैर, तो आंसर क्या हो जाएगा, असम हो जाएगा डॉल उत्सव। असम में और कौन कौन से फेस्टिवल पढ़े थे? असम में हमने पढ़े थे कि भाई असम की बहू ने अपनी बाई को पटक पटक के मारा क्योंकि उसको अली के अब्बू के साथ मजूली फेस्टिवल देखने जाना था। तो असम की बहू ने, बिहू ने बाई को बाइको फेस्टिवल, पटक पटक के देहिंग पटकाई फेस्टिवल, देहिंग पटकाई पटक पटक के मारा, रंगीन कर दिया मार मार के, तो रोंकेर फेस्टिवल है ना, रंगीन कर दिया मार मार के। और क्योंकि उसको अली के अब्बू के साथ, तो अली आई लिगांग फेस्टिवल, अली आई लिगांग फेस्टिवल मार मार के अली के अब्बू के साथ, तो अम्बुबाची फेस्टिवल, ठीक है, अम्बुबाची फेस्टिवल अली के अब्बू के साथ मजूली फेस्टिवल देखने जाना था तो मजूली फेस्टिवल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Bhagoria is a festival of which of the following, कब फेस्टिवल में ये इसको मनाया जाता है भगोरिया को? तो ऑप्शन है आपके दिवाली, दशहरा, होली, शिवरात्रि। तो आपसे पूछ रहा भगोरिया के बारे में, तो भगोरिया की अगर हम बात करें तो ये कब मनाया जाता है? दिवाली, दशहरा, होली, ठीक है। तो भगोरिया की अगर बात करें तो किस स्टेट का ये? ये आपका मध्य प्रदेश का है फेस्टिवल, ठीक। आगे बढ़ें, यहाँ का आपका गंगौर भी अगर हमने देखा था, गंगौर राजस्थान का भी, in certain parts of MP में भी है। खजुराहो फेस्टिवल हमें मध्य प्रदेश में देखने को मिले थे, है ना। तानसेन फेस्टिवल देखने को मिला था एमपी में। एमपी में ही चेतियागिरी विहार फेस्टिवल देखने को मिला था, जो कि सांची का जो स्तूप है वहाँ पे इसको मनाया जाता है। For how many days is the Tirupati Tirumala Brahmotsavam organised? यानी कि तिरु आ, क्या क्वेश्चन है आपका? हाँ जी, जितने भी लोग पूछ रहे हैं बिल्कुल, हाँ जी संडे को, हाँ। तिरुपति तिरुमला ब्रह्मोत्सव कितने दिनों के लिए आयोजित किया जाता है? बारह, नौ, पंद्रह या फिर पाँच? तो सही आंसर इसका क्या होगा, कितने दिनों के लिए ऑर्गेनाइज किया जाता है? अब ये थोड़ा सा क्वेश्चन जो है, मैं मानता हूँ कि थोड़ा सा फैक्चुअल टाइप क्वेश्चन है, मतलब कि इसमें आपको पता है आ, सर नहीं अभी तो आप बैच में ही हो ना, अब विकास क्या नाम है आपका? नहीं जब बैच में हो तो उसी के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा वो। अगर आप बैच में तो हो ही तभी तो एक क्लास देख रहे हो, ठीक है, ये कोई यूट्यूब पे तो हो नहीं रही है। तो वहीं पे आप जब बैच में के अंदर जाओगे तो काफ़ी लोगों को नोट्स ही नहीं पता है नोट्स कहाँ पे रहते हैं। भाई साइड में जब आप जो वीडियो देखते हो उसके साइड में तो नोट्स पड़े रहते हैं, ठीक है। चलो भाई, तो तिरुमता, तिरुपति तिरुमला देवस्थानम ये कहाँ पे आपका? ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। और हम लोगों ने अभी अच्छा नहीं पढ़ा है तो हम लोग पढ़ेंगे कि भाई यहाँ पे अस्थाना नर्तकी किसको बोलते हैं। अस्थाना, आ, ये हमने दो, दो, दो चीज़ें पढ़ी थी, अस्थाना नर्तकी और एक अस्थाना विद्वान। तो अस्थाना विद्वान बोलते हैं हमें सुब्बुलक्ष्मी को, और अस्थाना नर्तकी अगर आप बता सकें यानी कि रेजिडेंट डांसर कौन थी, कौन थी कोई बता सकता है? वाई से नाम उनका चालू होता है। तो ये आंसर हो जाएगा नाइन, नौ दिन के लिए आपका ये ब्रह्मोत्सवम चलता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है। चैत्यगिरी विहार फेस्टिवल जो है किस स्टेट में ऑर्गेनाइज किया जाता है? चैत्यगिरी विहार महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये होता है आपका मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा, अभी हम लोगों ने देखा था, है ना। अगला है, in which month as per the Hindu calendar is the birth anniversary of Lord Mahavir Swami celebrated. Hindu calendar के अनुसार भगवान महावीर स्वामी की जयंती किस महीने में मनाई जाती है? तो चैत्र, कार्तिक, माघ या फिर वैशाख के महीने में मनाई जाती है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा यहाँ पे चैत्र तो आपका ये होता है मार्च के टाइम पे, ठीक है, और एक्चुअल में इसी टाइम पे ही बर्थ एनिवर्सरी, ठीक है, हाँ, तो बर्थ एनिवर्सरी इनकी उसी टाइम पे होती है जिस समय आपके न्यू ईयर फेस्टिवल चल रहे होते हैं। तो चैत्र महीने में जब कोई मार्च अप्रैल का महीना होता है, है ना, यूजुअली अप्रैल का होता है, तो वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। What does Gudi signify in the Gudi Padwa festival as per the Hindu mythology? तो हमने कल भी देखा था कि गुड़ी पड़वा में गुड़ी का मतलब क्या है। आई थिंक क्लास का नोटिफिकेशन काफ़ी लोगों को नहीं किया ना, तो इसका मतलब क्या है, ये आपका सिंबल ऑफ पावर है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा, option number D would be the correct answer. Gudi Padwa आपका न्यू ईयर फेस्टिवल के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है इन the Maharashtrian reason, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा हॉर्नबिल फेस्टिवल के रिस्पेक्ट में कि the Hornbill festival is celebrated in the north eastern state of Nagaland. तो हमने देखा था कि नाग बिल, नाग जो है बिल में ही तो रहता है, नाग बिल में ही रहता है, और वो क्या खिलाता है, वो उसने बोला शक्कर खाएँगे, नागिन से बोला शक्कर खाएँगे, ठीक है, शक्कर खाएँगे, मुँह में तुमको रखेंगे शक्कर, ठीक है। तो मुआत्सु, मुआत्सु, ठीक है, तो मुआत्सु कौन सी ट्राइब सेलिब्रेट करती है? आओ टाइप, आओ ट्राइब सेलिब्रेट करती है, ठीक है। सेक्रेनी फेस्टिवल, हॉर्नबिल फेस्टिवल, पहला सही हो जाएगा। The festival takes place in the month of January, January month में होता है, ये आपका स्टेटमेंट गलत हो जाएगा because hornbill festival होता है आपका एक से लेके दस दिसंबर के बीच में टेन डे फेस्टिवल है। तो दूसरा बी स्टेटमेंट गलत हुआ, बी स्टेटमेंट गलत हुआ, ये गया, ये गया, ये गया, खत्म हो गया, सी अपने आप सही हो गया। The name of the festival is derived from the Indian hornbill which is a bird that is an Essential character of the folk tales of the state. तो एक्चुअल में जो हॉर्नबिल होती है, इंडियन हॉर्नबिल, ये एक तरह की बर्ड का नाम है, ठीक है, एक चिड़िया का नाम है। Which of the following statement is or are correct regarding the Bathukamma festival? Bathukamma के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है? This festival is celebrated in the state of Telangana. Telangana में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। बथुकम्मा है ना, बथुआ बना लूँ अम्मा, अम्मा से उसने पूछा था बथुआ बना लूँ, किसके साथ बनाने की बात कर रहा था? मेघा, मेधा के साथ बात कर रहा था। तो मेधा जो यात्रा है, मेधा राम यात्रा, वो भी तेलंगाना का ही है। तेल में बथुआ बना लूँ, है ना, इस तरह से हम लोगों ने पढ़ा था। तो पहला वाला तो सही होगा। बातुकम्मा मैंने आपको बताया था कि बड़े बड़े जो हैं क्या फूल, फूल को संजो संजो के, फूल को कलेक्ट कर करके फूल का बनाते थे वो, जो इस तरह से उसको बातुकम्मा बोलते हैं। तो it is a floral festival, बिल्कुल ये फूलों से सजाया जाता है। Mother goddess Bathukamma which is the mother of goddess, B भी सही है। This festival is celebrated for nine months, sorry nine days, ये भी आपका सही है। During September to October, mostly Dussehra से पहले इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ये भी सही है। During this festival men will sing songs and dance around the flower bunches, ये गलत है, मैंने आपको बताया था वेमेन ऑर्गेनाइज करते हैं। अगर आप, मैंने आपको, अगर आपको याद हो, मैंने आपको बताया था कि भाई मेन तो क्या सेलिब्रेट करते हैं भाई, मेन को कुछ इस तरह का काम दे दो, है ना, कि मतलब थोड़ा भयंकर टाइप। अब वेमेन ही तो ये सब फ्लोरल काम करेंगी हमारी, है ना, मेन थोड़ी ना ऐसे टाइप के <laughs> काम करते हैं। तो आंसर क्या होगा, ए बी एंड सी, यहाँ पे तीनों ही सही हो जाएंगे और बट डी वाला गलत हो जाएगा because main की जगह वहाँ पर वेमेन होगा। तो option number A. Question number tenth, what is the Malayalam new year called in Kerala? तो मलयालम न्यू ईयर को किस नाम से जानते हैं केरल में? तो केरल में इसको हम जानते हैं विशु के नाम से। नुआखाई कहाँ का है फेस्टिवल? ओडिशा का है। पोंगल का मतलब बताइए कमेंट सेक्शन में क्या होता है, और ये कहाँ का है? तमिलनाडु का है। और उगाड़ी, ये न्यू ईयर नहीं है, नुआखाई और पोंगल न्यू ईयर नहीं, उगाड़ी न्यू ईयर है। ये जो तेलुगु हमारी कम्युनिटी है आंध्र प्रदेश और आपका तेलंगाना और कर्नाटक वाले रीजन में, वहाँ पे उगाड़ी को as a new year festival celebrate किया जाता है। जो मलयाली कम्युनिटी है केरल की, वो विशु के रूप में सेलिब्रेट करती है, ठीक है। जो, जो आपका मद्रासी कम्युनिटी है वो उसको किस रूप में सेलिब्रेट करती है? Moatsu festival of Nagaland is celebrated by which of the following tribes? Nagaland का मोत्सु, और ऐसा क्यों होता है, ठीक है, पता नहीं क्यों <laughs> एक दो दिन से हो रहा है कि मतलब क्लास लेते लेते लेते, मतलब जैसे क्लास लेता हूँ ना तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ फील होता है। किसी को पता है क्या रीज़न? शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ क्यों होता है? मतलब एकदम से ऐसा लगता है सांस चली गई है, ऐसा क्यों होता है? Moatsu festival of Nagaland is celebrated by which of the following tribes? तो अभी देखा था भाई, है ना, आओ मुंह में मतलब आ, शक्कर रखेंगे आपके, नाग ने नागिन से बोला था, तो ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा ना।
क्या क्या हुआ, क्या दिक्कत है इसमें कुछ? दिक्कत है क्या इसमें कुछ? मद्रासी कम्युनिटी पुथांडू के रूप में, जो तमिलनाडु की होती है, वो पुथांडू के रूप में इसको सेलिब्रेट करती है, ठीक है। अच्छा, लंग्स ऑक्सीजन नहीं ले पाते हैं। एक्चुअली होता है कि ना, बोलते बोलते तो हो सकता है कि ब्रीथिंग नहीं हो पाती हो। कोविड रिटर्न्स, हेड पेन हो रहा है, हेड तो नहीं, थोड़ा सा नींद की शॉर्टनेस चल रही है इस समय। हाँ, हम्म, एंग्जाइटी भी हो सकती है थोड़ा सा, मानूँगा तो मैं, गर्मी की वजह से shortness of breath same sir मेरे साथ भी होता है। <laughs> अच्छा, एक्सरसाइज तो यार नहीं, फिजिकल एक्टिविटी ये भी हो सकता है, बट हाँ फिजिकल एक्टिविटी सुबह के टाइम ही होता है, मॉर्निंग में फिर तो टाइम नहीं मिलता, लेकिन सुबह के टाइम तो फिजिकल एक्टिविटी होती है। अब जैसे इतनी देर बोला, ऐसा लग रहा है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो गया एकदम से। <laughs> पता नहीं क्यों। केर एंड गारिया पूजा, हाँ एंग्जाइटी तो है थोड़ा सा, मतलब कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से एंग्जाइटी तो थोड़ी सी चल रही है। एंग्जाइटी इन दी सेंस कि हाँ थोड़ा सा स्लीप भी नहीं प्रॉपर हो पा रही है। Ker and Garia Puja are traditional festivals of which state? तो ये कहाँ के हैं केर एंड गारिया पूजा? तो हमने देखा था ये है आपके त्रिपुरा के, ऑप्शन नंबर सी है ना। गारिया पूजा, केर पूजा, तो ये जितने भी हैं वो त्रिपुरा के हैं। और होजागिरी भी तो यहीं का था। कोजागिरी कहाँ का है? कोजागिरी वो महाराष्ट्र का है, है ना। आगे बढ़ते हैं, which goddess is associated with the Gangaur festival? तो कौन से हमारी गॉडेस एसोसिएटेड है? Four point four C O two नहीं निकल पाता। अच्छा, आपको रेस्ट का ज़रूरत है, लंबी लंबी सांस लिया करिए। <clears throat> इससे भी लंबी? हाँ, अब थोड़ा सा मुझे ना ऑकवर्ड लगता है, मैं जानबूझ के नहीं लेता हूँ कि तुम लोग को ऑकवर्ड लगे, क्या साँसें भर रहे हो उतनी देर से। <laughs> लेकिन यार पता नहीं, मैं अब जैसे बाकी भी क्लास ले रहा हूँ ना मैं, तो पता नहीं, आ, इसे ऐसे मैं बोल देता हूँ बीच बीच में कि भाई यार ऐसा ऐसा मेरे साथ अभी प्रॉब्लम है थोड़ा सा, तो अगर अजीब सा लगे तो माफ़ करना, है ना, कि सांस, सांसों की आवाज़ आए तो। Which goddess is associated with the Gangaur festival? तो हमारी माता पार्वती जी हैं, ऑप्शन नंबर बी। कहाँ पे होता है ये? सेंट्रल एंड वेस्टर्न इंडिया में, जैसे राजस्थान, मध्य प्रदेश, यहाँ पे। In which of the following state is the Bonalu festival celebrated? बना लूँ बथुआ, बना लूँ अम्मा तेल में, किसके साथ? मेधा के साथ, है ना। रोंकेर फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट, मतलब रोंकेर नहीं, ये नहीं पूछ रहा कहाँ पे, रंगीन बना दिया था अली, आ, आ, किसने? बहू ने, असम की बहू ने, तो असम का है। और असम की हमने कल देखा था करबी, असम में गौन ट्राइब नहीं होती, सेंट्रल, अ, इंडिया में आपको देखने को मिलेगा। पानी पिया करिए, हाँ यार ये बात तो है।
ठीक है, पानी आजकल थोड़ा सा रख नहीं रहे हैं साथ में, पानी का भी कमी हो सकता है थोड़ा। शादी करने से सही हो जाएगा सौविक मंडल, अच्छे <laughs> या फिर और ख़राब हो जाएगी सिचुएशन, हमें तो लगता है ख़राब हो जाएगी। आओ ट्राइब, आओ महोत्सव फेस्टिवल है ना। और भील ट्राइब जो वो डांस हमने पढ़ा था, कौन सा जी से स्टार्ट होता है, घूमर। सिक्सटीन्थ, पानी लाना पड़ेगा यार, थोड़ा ज़्यादा दिक्कत हो रही है। ठीक है, क्वेश्चन करेंगे सिक्सटीन्थ और seventeenth. Which of the following cultural festivals of South India is associated with the folklore of King Mahabali? तो हमने देखा था महाबली एक असुर का नाम था जिन्होंने देवताओं का वध किया था और उसको सेलिब्रेट किया जाता है because काफ़ी ये मतलब इनका ये मानना था महाबली, मतलब लोगों का ये मानना था कि बैटल्स तो चलते रहेंगे, जो अच्छा है उसके लिए होना चाहिए। तो वही ओनम जो फेस्टिवल होता है केरल में, केरल में जो ओनम फेस्टिवल होता है तो ये किंग महाबली के लिए होता है, है ना। तो ये क्योंकि बहुत दानी थे इसलिए सेलिब्रेट किया था। गुड़ी पड़वा हमने देख चुके हैं महाराष्ट्र का, उगाड़ी आंध्रा एंड कर्नाटका का न्यू ईयर है, एंड पोंगल तमिलनाडु का है जिसका मतलब होता है टू बॉयल। इसमें क्या बॉयल किया जाता है, दूध में वो चावल वावल डाल के और गुड़ या फिर चीनी डाल के उसको बॉयल किया जाता है। जब तक बॉयल किया जाता किया जाता था जब तक वो बाहर नहीं आ जाता, बाहर फ्लो नहीं होने लगता है और उसको चढ़ाया जाता है ना। थोड़ा सा रुकना है ना, तो ज़्यादा दिक्कत हो रही है।
चलो भाई ब्रेक के लिए बहुत बहुत सॉरी, ठीक है, पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है, कोई नहीं यार, हो जाता है कभी कभी, है ना, तो बहुत माफ़ी चाहेंगे, कोई नहीं, कोई सॉरी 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 सॉरी। चलो नींद भी नहीं हो पाई ना एक्चुअली, क्या थोड़ा मम्मी की भी तबीयत सही नहीं है ना इस समय, तो रात में थोड़ा सा वो भी देखना पड़ जाता, कोई नहीं। जब चार कुट फेस्टिवल is celebrated, तो कुट कुट जहाँ पे हमने देखा था, आ, तो कुट, आ, फिर कुट कुट ये कहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं? मिजोरम में हमने देखा था चपचार कुट, मीम कुट, ये सब कहाँ के, जहाँ भी कुट दिख जाए सीधे मिजोरम में मारना है ना। नागालैंड को तो देख ही लिए, मेघालय के तो हमें सबको पता है यार, वंगाला फेस्टिवल ऑफ हंड्रेड ड्रम्स होता है, बहदिन खलाम होता है, और हमारा नोंगक्रेम फेस्टिवल होता है, एंड एक होता है शद शुक्र करके, है ना। और ट्राइब भी हमने देख लिया था, गारो ट्राइब सेलिब्रेट करती है वंगाला, खासी नोंगक्रेम और जयंतिया बहदिन खलाम, और जो शद शुक्र होता है वो भी आपकी जयंतिया ट्राइब भी सेलिब्रेट करती है। और मणिपुर में तो अभी मनी आते ही क्या लुगाई आ जाती है ना, तो लू नगाई, गंग नगाई, ये सब जितने भी नगाई होते हैं आपके सब मणिपुर के ही होते हैं, है ना। अगला है शद शुक्र फेस्टिवल, जयंतिया ट्राइब सेलिब्रेट करती है कहाँ पे? असम में, पंजाब में, झारखंड में और मेघालय में। कहाँ पे? तो ये होता है मेघालय में। असम के देख लिए हैं, पंजाब के तो होला मोहल्ला ये सब हमें पता ही है। झारखंड के भी कर, अ, कर्मा देखा था, है ना, भागता परब देखा था। और भागता परब गलती से I think मैंने कल पंजाब बता दीजिए, उसको करेक्ट कर लीजिएगा, है ना। हाँ, मिजोरम को कूट दो, इस तरह से याद कर सकते हैं, मिजोरम को कूट दो। चलो तो ये चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, नाइनटीन्थ नंबर, नवरोज़ कहाँ का एक न्यू ईयर फेस्टिवल है? मतलब पारसी कम्युनिटी का है, जैन कम्युनिटी का है, सिख कम्युनिटी का है, या फिर आपका या फिर बुद्धिस्ट कम्युनिटी का। तो नवरोज़ को हम और किस नाम से जानते हैं? पटेटी के नाम से जानते हैं। और ये किसका है? पारसीज का जो है न्यू ईयर है। और अगर हम बात करें बाकी जैसे जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी होती है, जो खासकर हमें तिब्बतन बुद्धिस्ट होते हैं, इनका होता है लोसर। लोसर के नाम से होता है इनका जो न्यू ईयर फेस्टिवल होता है। हमने पढ़ा था ये जो लोसर होता है किन किन स्टेट में होता है आपका? अरुणाचल में होता है, सिक्किम में होता है, लद्दाख में होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number twenty and that is according to the Sikh literature the birth anniversary of Guru Nanak Dev is celebrated on the full moon day of the Indian lunar month. Sikh साहित्य के अनुसार गुरु नानक देव की जयंती भारतीय चंद्रमा की पूर्णिमा के दिन किस दिन मनाई जाती है? माघ, पौष, आषाढ़ या फिर कार्तिक। तो Sikh literature the birth anniversary, Guru Nanak Dev ji की बर्थ एनिवर्सरी होती है माघ। अब माघ कौन सा होता है? माघ महीना कौन सा होता है आपका? अब जैसे कार्तिक की बात करें तो कार्तिक के टाइम पे तो आपका दिवाली का टाइम होता है, यानी कि ये होता है आपका वही हम बोल सकते हैं कि अक्टूबर नवंबर का टाइम। आषाढ़ होता है आपका कब? सावन, है ना, सावन, आषाढ़ सावन। तो सावन के बाद आपका आषाढ़ आता है, दान यानी कि आपका वो अगस्त का टाइम हो जाएगा आषाढ़ का। और माघ की अगर बात करें तो याद करो माघ बिहू, जिसको बोहाग बिहू के नाम से जानते हैं, ये जैन फेब के टाइम पे होता है ना, जैन फेब के टाइम पे। ट्वेंटी वन की अगर बात करें, the Nuakhai festival of dash is observed on Panchami tithi of the lunar fortnight of Bhadrav, the day after Ganesh Chaturthi. Odisha, Assam, Meghalaya, West Bengal. तो इतना सब लंबा हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, because हमें पता है नुआ का हमने पढ़ा था, नुआ का मतलब न्यू होता है, खाई का मतलब खाना, है ना। तो न्यू फूड होता है ये, जहाँ पे हमारा ये हार्वेस्टिंग होता है ना, किसका, आ, जो राइस होता है। और अभी हार्वेस्टिंग किसकी चल रही है? राबी जो फसल है हमारी, जैसे कि वीट गेहूँ की। लेकिन यार काफ़ी जगहों में बारिश हो रही है, जैसे आज यहाँ पे भी, हमारे यहाँ पे भी बारिश हुई है, और ये बहुत बेकार है because अभी काफ़ी लोगों की तो खेत में ही फसल खड़ी हुई है और जस्ट अभी कट के मतलब जहाँ पे पहुँचती वहाँ पे नहीं पहुँची, खेत पे पड़ी हुई है, तो उनकी सब फसल एक तरह से काफ़ी बेकार हो गई है। तो आंसर की अगर यहाँ पे बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा, उड़ीसा। ठीक, अगला हमारा, तो हमने किस तरह से याद किया था कि भाई छः खाई या फिर नौ खाई ये कौन बताएगा, है ना। छः छः खाई, छः से छः हो जाएगा, छः खाई या नौ खाई ये कौन बताएगा? तो कौन से कोणार्क फेस्टिवल बताएगा से बाल यात्रा, कोणार्क बाल यात्रा बताएगा से बाल यात्रा कौन बताएगा? कलिंग के राजा जो रथ पे बैठे हैं, तो कलिंग महोत्सव हो जाएगा। और रथ पे बैठे हैं से आपका जो रथ यात्रा निकलती है, रथ यात्रा और जो बाल यात्रा है वो भी आपका उड़ीसा का ही है। The dash is celebrated in the Jharkhand immediately after Diwali on the new moon day in the honour of the cattle. तो कैटल के ऑनर में इसमें से किसको मनाया जाता है? भागता परब, मकर, रोहिणी या फिर सोहराई। तो यहाँ पे इमीडिएटली आफ्टर दिवाली, तो ये होता है आपका सोहराई, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। तो वही मैं भागता परब आपको भागता परब बता रहा था कि आपका झारखंड का ही होता है। झारखंड के अगर हम और फेस्टिवल को रिकॉल करें तो और कौन-कौन से हो जाएंगे, जैसे कि सरहुल बताया था। सरहुल वही फेस्टिवल है जहाँ पे विमेन जो हैं लाल और सफ़ेद कलर की साड़ियाँ पहनती हैं, साड़ी पहनती हैं। करम या फिर कर्मा फेस्टिवल होता है हमारा, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो, अ, लड़कियाँ होती हैं वो अपने भाई के लिए इस तरह से फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करती हैं। जवा होता है, जवा में क्या होता है कि जो अनमैरिड विमेंस होती हैं वो क्या करती हैं, अपने अनमैरिड विमेंस इसको परफॉर्म करती हैं जवा को। सोहर और सरहुल के साथ साथ आपका सोहराई, ये जो भी हमने देखा सोहराई भी होता है आपका फेस्टिवल। और, और कोई रोहिणी फेस्टिवल देखा था हम लोगों ने, तुसु परब देखा था, रोहिणी के साथ तुसु परब, भागता परब। The sal tree assumes great significance in a number of tribal communities, uh, scattered across eastern India. For instance, Dash festival is celebrated in the honor of the tree in Jharkhand. Karma, Tusu Parab, Sarhul और या फिर सोहराई। तो साल ट्री जो होता है, साल ट्री ये एक हमारा हम ज्योग्राफी में पढ़ा था हम लोगों ने, ट्रॉपिकल डेसिडुअस। और भाई मुझे पता है कि काफ़ी लोगों को रिवीजन में दिक्कत आ रही है, मैं सच्ची बता रहा हूँ यार, जो संडे को मैं अनाउंस करूँगा ना तो एकदम मज़ा आ जाएगा आपको, एकदम मैं पूरा रिवीजन आपका करवा दूंगा। आपको जितना मैं मतलब आपका बर्डन खुद पे ले सकता हूँ, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि भाई जीके की वजह से मतलब वो चीज़ें ना होनी चाहिए, फिर आप अपना बाकी सब्जेक्ट्स पे भी अच्छे से फोकस कर सकते हो, है ना। तो वो यहाँ पे मतलब, अ, रिवीजन का मैंने कुछ प्लान किया, क्योंकि C H S L C P O के लिए होगा तो वो पूरा रिवीजन मतलब बहुत ही अच्छे फॉर्मेट में, मतलब वो पूरा एक पैकेज सोचा है। एंड don't worry, वो पैकेज में एक भी चीज़ <laughs> चलो तो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो साल ट्री की अगर बात करें तो ये होता है आपका, अ, सरहुल जो फेस्टिवल होता है, उसमें ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। और इसको हमने याद किस तरह किया था झारखंड का, रोहिणी का भागता सौर, उसको सुसु लगी तो उसने ये करम सरहद पे कर दिया। तो रोहिणी से रोहिणी फेस्टिवल, भागता से भागता परब, सोहर से सोहराई फेस्टिवल, सुसु से आपका तुसु परब हो गया था, और उस प-, तुसु परब से आप भागता परब याद कर सकते हो। करम से आपका कर्मा वही फेस्टिवल याद हो गया था, और सरहद से सरहुल फेस्टिवल आपका हो जाएगा, है ना। चलिए, Buddha Purnima is marked on a full moon day in the Hindu month of what, Vaisakh, Jyeshtha, Bhadra या फिर आषाढ़। तो Buddha Purnima is marked on a full moon day. अब फुल मून डे क्या होता है, ज्योग्राफी में पढ़ा था, फुल मून डे वो होता है जिसको कि हम पूर्णिमा के नाम से जानते हैं, जिसको कि हम पूर्णिमा के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये फुल मून क्या होता है, फुल मून वो होता है जब देखो सन कभी भी बीच में नहीं आता है, चाहे सोलर इक्लिप्स हो चाहे लूनर इक्लिप्स हो, चाहे चंद्र ग्रहण हो चाहे आपका, अ, सूर्य ग्रहण हो, आपका सन कभी बीच में नहीं आता है। अगर अर्थ बीच में आ जाती है तो उसको हम सूर्य ग्रहण बोलते, सॉरी चंद्र ग्रहण बोलते हैं। और अगर मून बीच में आ जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, सूर्य ग्रहण। इसको बोलते हैं सोलर इक्लिप्स। मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है, जो ज्योग्राफी में पढ़े थे। तो लूनर, अ, फुल मून कब होता है, जब हमें मून का मैक्सिमम पार्ट विजिबल होता है, which is not more than sixty percent, because, uh, रफली सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा हमें मून का विज-, का पार्ट विजिबल नहीं होता है कभी भी, because उसका रोटेशन का टाइम और रेवोल्यूशन का टाइम सेम होता है। कितना होता है जरा बताइए कमेंट में।
तो ये जो पर्टिकुलर आप केस देख पा रहे हैं लूनर इक्लिप्स, ये होता है फुल मून वाला कंडीशन, यही होता है फुल मून कंडीशन जहाँ पे पूरी रोशनी मून तक जा रही है। अब तुम सोचोगे अर्थ तो बीच में आ रहा है, कहाँ रोशनी जा रही है पूरी मून तक? तो एक्चुअल में earth, moon and sun they are not in the same plane. जब आप इसको थ्री डी में देखेंगे तो पाएंगे कि अर्थ आगे है, मून पीछे है, तो मून तक पूरी लाइट पहुंच रही है। बट इस केस में अभी पूरी लाइट मून तक पहुंच रही है, लेकिन जो पार्ट हमें विजिबल है अर्थ सरफेस से उसमें तो पहुंच ही नहीं रही है लाइट इसकी तरफ। That is why यहाँ पे अमावस की काली रात होगी और यहाँ पे पूर्णिमा होगी। इसको बोलते हैं न्यू मून, इसको बोलते हैं न्यू मून और इसको बोलते हैं फुल मून। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे, अ, वैसाख के टाइम पे होता है ये, ठीक है, चैत्र वैसाख के टाइम पे होता है ये, यानी वही आपका अप्रैल के टाइम पे। अगला हमारा dash is one of the most important festivals of Kamakhya temple of Guwahati. अब कामाख्या आते ही सीधे आपको क्या मारना है, कामाख्या आते ही सीधे आपको अंबुबाची, अंबुबाची फेस्टिवल कामाख्या देवी टेम्पल में हमारा मनाया जाता है। बिहू भी वहीं का, बिहू हमारा तीन टाइप का था, उसमें से कौन सा न्यू ईयर फेस्टिवल था जरा बताइए कमेंट में, ठीक है, न्यू ईयर कौन सा था। बैशागु भी यहीं का है आपका, बाइको, बाइको से बाइको फेस्टिवल और बाई से ही बैशागु फेस्टिवल भी याद कर सकते हैं। और मैदम मैफी भी आपका असम का ही फेस्टिवल है, ये भी हमने देखा था। अगला सवाल देखिए, अगला ये है, और भाई सुना है अपने एलविश भाई <laughs> वो भी एसएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि ये अगला वाला सीजीएल हम भी देंगे और सिले-, अ, अ, वो क्या टाइम वगैरह हमने देख लिया, शेड्यूल देख लिया कब कब एग्ज़ाम होगा, और पी वाई क्यूज़ हमने देखे हैं तो लग रहा है कि हम कर लेंगे। आ, शीतल आपकी चैट शो हो रही है, सबकी चैट शो हो रही है, आप लोगों को आपस में चैट शो नहीं हो रही है आप लोगों की, ठीक है, लेकिन मुझे सबकी चैट शो हो रही है जो आप लोग कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं दम मैं फी कहाँ का है, असम का है। हम्म, आ, सबका तो सही आंसर नहीं है। बोहाग भी वो आंसर होगा जो मैंने पी-, पीछे पूछा था कि भाई कौन सा न्यू ईयर फेस्टिवल होता है बिहू, अगर हम बात करें, ठीक है, तो वो बोहाग बिहू होता है जिसको रंगाली के नाम से जाना जाता है। रंगाली बोलो चाहे बोहाग बिहू बोलो, बात एक ही है, ठीक है। तो ये आपका असम हो गया। अगला सवाल है ट्वेंटी सेवन, ड्री उत्स-, ड्री उत्सव कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमने किस तरह से याद किया था कि अरुणा क्या तेरे संग सो लूँ, संग से तेरे संग सो लूँ इस ट्री के नीचे, तो ट्री से ड्री हो गया था, ट्री के नीचे, तो उन्होंने क्या बोला, लो सर मेरी पिन से मोपिन पकड़ो और मेरे पास आओ, पास आओ से पांग साओ, सोलूं से सोलुंग फेस्टिवल, सांग से सांकेन फेस्टिवल। तो आंसर क्या होगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक। Losoong festival celebrated by the tribal community of, तो लोसुंग, लोसुंग, लो चार, लो सर, लो दवा, लो दवा, सकेवा, ये सब कहाँ के हैं? सिक्किम के। इसी तरह से तुमने याद किए थे। Which festival brings out the fusion of rich culture of Chhattisgarh and Odisha? Chhattisgarh और उड़ीसा का रिच कल्चर ये लेके आता है। रथ यात्रा ये तो सिर्फ उड़ीसा में ही निकलती है। बस्तर गोंचा, शूलिनी, शूलिनी फेयर, माधवपुर फेयर। तो आंसर होगा इसका बस्तर जो गोंचा होता है, बस्तर गोंचा, ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा का फ्यूजन लेके आता है बस्तर गोंचा। बस्तर आपको पता है डिस्ट्रिक्ट है और गोंचा जगह है आपकी उड़ीसा में, तो उनका फ्यूजन है ये। दी सकरात फेस्टिवल, सकरात से थोड़ा वो फील आ रहा है, हजरात हजरात हजरात, अगर लड़की <laughs> शाम तक अपने घर में नहीं पहुंची तो इतने बम फोड़ेंगे, इतने बम फोड़ेंगे, इलाका धुआं धुआं हो जाएगा। <laughs> The Sakrat festival is celebrated with the Budigali और Kalasi dance in dash where women take part in the dance carrying decorative pots on their heads. तो सही आंसर क्या होगा? सकरात फेस्टिवल की अगर बात करें तो ये होगा आपका उड़ीसा में। Option number A would be the correct answer. Thirty first कितने क्वेश्चन करेंगे सर? पचास क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। अच्छा Shashank. Atla Taddi, a festival celebrated by married and unmarried women alike to seek the blessing of Devi Gauri for a long and happy married life and a sustainable groom, respectively celebrated in. तो अटला टड्डी कहाँ पे सेलिब्रेट होता है ये आपका? तो ये आपका होता है टड्डी आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा। देवी गौरी के लिए होता है ये, ठीक है। अटला टड्डी आंध्र प्रदेश में होता है। ए से अटला टड्डी और ए से आंध्र प्रदेश। कोणार्क जो डांस फेस्टिवल होता है has been held at the Konark since 1986 between dash every year. तो जो कोणार्क फेस्टिवल है तो ये कब से कब सेलिब्रेट होता है? 1986 से सेलिब्रेट होना स्टार्ट हुआ है ये, दिसंबर एक से लेके पाँच। हमने देखा था हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है ये कब से कब तक? तो ये आपका एक से लेके दस दिसंबर तक के बीच में होता है। तो ये कोणार्क भी उसी टाइम पे होता है, लेकिन ये पाँच दिन का होता है, एक से लेके पाँच दिसंबर तक। बस्तर दशहरा कहाँ पे होता है, मनाया जाता है? तो बस्तर डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे आपकी? छत्तीसगढ़ में। और यहाँ पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन को किस नाम से जानते हैं? दीपा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का आपका फेस्टिवल है कौन सा? बस्तर या फिर बस्तर दशहरा हम इसको बोलते हैं। अच्छा, छत्तीसगढ़ के और फेस्टिवल आप रिकॉल कर सकते हैं जो हमने पढ़े थे। छत्तीसगढ़ में ही हमने पढ़ा था पोला, है ना, छत्तीस मड़ई सोचा और बोला हवेली में बस्ता लेके दशहरा मनाएंगे, इस तरह से देखे थे। Madai festival, Hareli festival, Hareli important है, ध्यान रखिएगा। गोंचा फेस्टिवल, कर्मा फेस्टिवल, ठीक है, तो हरेली इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। Lu Nogai is a festival that is associated. तो जो भी हमने देखा था लुगाई, गंग नगाई, नगाई नगाई सब कहाँ है? मणिपुर में है। तो इसी तरह से हमने याद किया था कि भाई मनी आते ही है ना क्या हो जाता है, लुगाई के साथ जो है, लुगाई के साथ क्या करने लगते हैं, डॉल और चेरी एंजॉय करने लगते हैं, फिर हिंडन नदी में नहाते हैं। तो लाई से आपका लाई हरोबा हो जाएगा, ठीक है, लाई हरोबा तो ये आपको पहले से याद ही होगा। डॉल से डॉल यात्रा हो जाएगा, चेरी से चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल हो जाएगा आपका, और हिंडन से आपका हेरुकु हिंडोनबा हो जाएगा, हेरुकु हिंडोंगबा, ठीक है, हिंडोंगबा कहाँ के आपके? मणिपुर के हैं। अगला है which of the following is a festival and dance. इनमें से कौन सा फेस्टिवल भी है और डांस भी है? तो पोंगल तमिलनाडु का फेस्टिवल है, बिहू है आपका जो फेस्टिवल भी है और डांस भी। उगाड़ी आंध्र प्रदेश का फेस्टिवल है, बैसाखी भी आपका पंजाब का फेस्टिवल ही है सिर्फ। पॉल कुट, तो जहाँ भी कुट मिल जाए आपको सीधे, ज़्यादा बिना दिमाग लगाए हुए क्या, क्या मानना है, मिजोरम को कूट देना है सीधे, ठीक है, मिजोरम को कूट देना है। और which of the following state is Jallikattu a famous bull taming festival. तो जल्लीकट्टू, एक तो बुल टेमिंग हो गया, ऐसे होता है हमारा बफेलो रेस। बफेलो रेस कहाँ पे ऑर्गेनाइज की जाती है, किस पर्टिकुलर फेस्टिवल में? तो बुल की टेमिंग हो रही है कहाँ पे? तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में हो रही है बुल की टेमिंग। और बफेलो रेस को क्या बोलते हैं? कंबाला, बाला बाला बाला, कंबाला कहाँ पे हो रहा है? के से कंबाला एंड के से कर्नाटक, ठीक। अगला क्वेश्चन है thirty ninth, the famous Rath Yatra है ना, जो गोकुल से कहाँ तक रिप्रेजेंट करती है कृष्ण जी की जर्नी को, ये भगवान जगन्नाथ के लिए निकलती है। Option number B in the state of Odisha. अगला है हमारा the Kajri festival is celebrated in which of the following state. Mizoram, Sharad, आ, सबका सही है, ठीक है। तो कजरी फेस्टिवल कहाँ पे होता है? तो ये भी हमने देखा था, ये पंजाब में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में होता है। ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। मेनली छत्तीसगढ़ में इसको परफॉर्म किया जाता है इस फेस्टिवल को। ये यूजुअली जो मानसून का टाइम होता है ना, जो लोग छत्तीसगढ़ से होंगे उन्हें पता होगा कि मानसून के टाइम पे इसको किया जाता है। कर्नाटक से यार हम लोगों ने कौन कौन से फेस्टिवल याद किए थे? कर्नाटक से हमने याद कैसे किए थे? तो हमने कर्नाटक से इस तरह से याद किए थे कि भाई कर्नाटक में हमारा काम वाला अभिषेक कल अपने अब्बा के साथ गाड़ी करके आया था। हमारा से हम्पी फेस्टिवल, अभिषेक से मत, मत महामत से अभिषेक जो श्रवण बेलगोला में होता है, अब्बा से अब्बा गौरी हब्बा और गोम्बी हब्बा, गाड़ी से हो जाएगा आपका उगाड़ी फेस्टिवल, और करके से हो जाएगा आपका करगा फेस्टिवल। करके से हो जाएगा करगा फेस्टिवल। करगा भी कहाँ का है? कर्नाटक का है, ठीक है। गोम्बी हब्बा, गौरी हब्बा, जहाँ भी हब्बा दिख जाए आपको वो भी कर्नाटक का होगा। और पट्टा डक्कल हो जाएगा आपका, पट्टा डक्कल है ना, पट्टा डक्कल हो गया, कैल पौध हो गया, कैल पौध, ये सब फेस्टिवल कहाँ के हैं आपके? कर्नाटक के हैं। फोर्टी वन लास्ट के ten question, which of the following festival is celebrated on the Makar Sankranti day in Assam. तो मकर संक्रांति पे कौन सा मनाया? तो मकर संक्रांति जनवरी के टाइम पे होती है, ये आपका माघ बिहू हो जाएगा जो जनवरी के टाइम पे होता है। बोहाग बिहू जिसको रंगाली बिहू के नाम से जानते हैं, ये तो चैत्र के महीने में होता है, अप्रैल के टाइम पे जो अभी टाइम चल रहा है। काटी बिहू आपका कार्तिक के टाइम पे, कार्तिक मतलब वो जो दिवाली का टाइम होता है आपका, अक्टूबर का टाइम होता है आपका, जो आ, जो खरीफ सीज़न होता है उसका जो हमारा हार्वेस्टिंग सीज़न होता है, खरीफ खरीफ क्रॉपिंग का। Since 2004 which of the following state in India is the permanent venue of international film, ये कहाँ से क्वेश्चन आ गया भाई ये? ठीक है, आंसर गोवा होगा ये। अच्छा ठीक है, फेस्टिवल से एसोसिएटेड है तो इसलिए क्वेश्चन आ गया, कोई नहीं। तो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आपका जो है गोवा में होता है। जब हम करंट अफेयर पढ़ेंगे तो इस बार के इंटरनेशनल जो फिल्म फेयर अवार्ड्स हैं वो भी देखेंगे कि इस बार के इंटरनेशनल फिल्म फेयर, कोई बताना चाहेगा जो इस बार का इंटरनेशनल फिल्म फेयर मिला है तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला है, कौन सी फिल्म है जिसको कि बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है? हम्म, सर हाँ, करंट अफेयर्स हम लोग करेंगे आ, लास्ट में सबसे होगा, वो मैं संडे को आपको पूरा शेड्यूल बताऊंगा, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। और यहाँ पे चलो इसका पहले मैं बता <laughs> देता हूँ, ऐसे तो हम लोग करंट अफेयर में देखेंगे। एंडलेस बॉर्डर करके आपकी मूवी है, अब्बास अमीनी ने बनाई है एंडलेस बॉर्डर्स, वो इसको मिला है अभी इफ्फी जो अवार्ड्स हुए fifty fourth international Filmfare awards, उसमें मिला है सबसे बेस्ट फिल्म, जिसको गोल्डन पीकॉक अवार्ड के नाम से जानते हैं, गोल्डन पीकॉक अवार्ड, ठीक है। ट्यूलिप फेस्टिवल यार हमने देखा था, दो ही फेस्टिवल देखे थे, कहाँ पे? जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में हमने दो फेस्टिवल तो देखे थे, वो एक तो था आपका ट्यूलिप फेस्टिवल और दूसरा था शिकारा फेस्टिवल। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। दूसरा कौन सा था? दूसरा हमारा फेस्टिवल था शिकारा फेस्टिवल, ठीक है। और लद्दाख में कौन कौन से फेस्टिवल देखे थे याद करो। लद्दाख में, लद्दाख में एक तो सबसे इंपॉर्टेंट ही है आपका हेमिस फेस्टिवल, लोसार तो न्यू ईयर फेस्टिवल हो गया, और एक है आपका हेमिस फेस्टिवल। अब हेमिस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे जो पद्म संभव करके गुरु थे उनके नाम पे मनाया जाता है इस पर्टिकुलर लद्दा-, लद्दाख में किसको? हेमिस फेस्टिवल को। साका दावा भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा जो हमने पढ़ा था कहाँ पे? सिक्किम में। तो यार कैसे कैसे नाम है भाई ये। <laughs> तो आंसर क्या हो जाएगा? कोई है भाई यहाँ पे? हैं? कोई है मणिपुर का यहाँ पे? भाई नाम आम यार थोड़े देखो यार, चेंज वेंज करवाओ। हैं? 45 Deepavali celebrated in which month of the Hindu calendar? तो दीपावली कब मनाई जाती है? माघ में, चैत्र में, अश्विन में, कार्तिक में। बार बार रिपीट करूँ, कार्तिक में। और ध्यान रखना अमावस में मनाया जाता है इसको। अमावस्या का मतलब आप समझे, न्यू मून। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हैं, होली गया, रक्षाबंधन आएगा, वो सारे होली, रक्षाबंधन, ये सारे फुल मून यानी पूर्णिमा में मनाए जाते हैं। लेकिन Deepavali is the one of the major festival जो पूर्णिमा में नहीं, कार्तिक में मनाया जाता है, ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन है, चैत्रौल एंड फुलाइच कहाँ के फेस्टिवल हैं? कार्तिक, हाँ ठीक है, टक टक, ठीक है। तो कहाँ के हैं चैत्रौल और फुलाइच? तो ये आपके हिमाचल प्रदेश का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। सर आ, क्या चीज़, एक तो कमेंट बड़े। सर फ्लेमिंगो फेस्टिवल कहाँ का है? फ्लेमिंगो फेस्टिवल ये आंध्रा का है, ठीक है, नोट कर लो इसको भी, अच्छा क्वेश्चन उन्होंने पूछा है। फ्लेमिंगो जो फेस्टिवल है ये आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। तीन दिन चलता है ये, ठीक है, तीन दिन चलता है, थ्री डे का फेस्टिवल होता है, थ्री डे इवेंट होता है, यूजुअली जनवरी के टाइम पे, यानी माघ महीने में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा रजनी गब गबरा एंड हरनी गबरा। तो गबरा गबरा जो है ये कहाँ के फेस्टिवल्स हैं? रजनी गबरा और कौन सा है ये? हरनी गबरा। असम, बिहार, मिजोरम या फिर वेस्ट बंगाल। तो ये दोनों फेस्टिवल हैं आपके। ये आपका इसमें तो कौन सा होगा? बाई ऑप्शम होगा, ठीक है, ऑशम होगा, गबरा। रजनी गबरा, हरनी गबरा, हाँ असम ही होगा, ठीक है, असम होगा, रजनी गबरा और हरनी गबरा, इसको भी ऐड कर लेना, ठीक है, कि असम की बहू थी और वो गरबा कर रही थी, इस तरह से कुछ याद कर सकते हो, ठीक है, हरनी गबरा और रजनी गबरा, रजनी गंधा वाली गबरा नहीं है, ये रजनी गबरा है, ठीक है। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन है third last question, which of the following festival is associated with the term ties of protection. तो भाई टाइज ऑफ प्रोटेक्शन क्या होता है? टाइज ऑफ प्रोटेक्शन रक्षाबंधन होता है, ठीक है, जो आपका आ, कौन से महीने में होता है ज़रा बताइए। और नोट्स में माघ बिहू न्यू ईयर मेंशन है। अच्छा सेजल उसको यार करेक्ट करवाना है, उसको करेक्ट करवा के अपलोड होंगे, ठीक है, उसको करेक्ट करवा देंगे। अब फ्लेमिंगो फेस्टिवल में होता क्या है? तो फ्लेमिंगो जैसे हॉर्नबिल आपने सुना है, हॉर्नबिल, तो हॉर्नबिल एक बर्ड का नाम है जो माइग्रेट करती है नागालैंड में आती है। ऐसे फ्लेमिंगो एक बर्ड का नाम है जो साइबेरियन रीजन से माइग्रेट करके यहाँ पे आती है, तो उसके माइग्रेशन को ही आप ऐसे समझ लो कि सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे, बोट रेस और ये सब रेस ऑर्गेनाइज की जाती है। तो फ्लेमिंगो एक बर्ड का नाम है, अगर आप ध्यान से देखोगे, जैसे हॉर्नबिल एक बर्ड है वैसे ही आपका फ्लेमिंगो भी बर्ड है, ठीक है। तो नाग पंचमी की अगर बात करें, in which month of the Hindu calendar, तो नाग पंचमी कब मनाई जाती है? श्रावण के महीने में मनाई जाती है, कार्तिक में मनाई जाती है, या फिर आपका शरद या फिर आषाढ़। तो ऑब्वियस ही बात है किस टाइम पे मनाई जाएगी, तो सावन के जो टाइम होता है जुलाई अगस्त का, इसको वही अगस्त के फर्स्ट वीक या जुलाई के लास्ट वीक में यूजुअली होती है ये नाग पंचमी। तो ये सावन का महीना होगा, उसी टाइम पे नाग निकलते हैं, तो इसीलिए उनको दूध रखा जाता है। एक बार पता जब मैं छोटा था तो मामा के यहाँ पे गेट पे मैं खड़ा हुआ था, ठीक है, गेट पे मैं खड़ा हुआ था, ठीक है, काफ़ी पहले की बात है। और जो मेरे मतलब जैसे यानी मामा के मतलब सभी लोग, मौसी के जैसे मेरा भाई, तो सभी लोग <laughs> खेल रहे थे, तो ये सभी लोग यहाँ पे थे, बैठे थे, और मौसी भी यहाँ पे थी, है ना। और सांप जो है मेरे ऊपर से निकल गया था, और वो नाग पंचमी का दिन था। अब समझ लो किस लेवल के रिस्पेक्ट मुझे मिली होगी, तुम इमेजिन करके देखो बेटा कि मेरे पैर से नाग निकला था उस दिन, और नाग पंचमी का दिन था, ठीक है। और मतलब मौसी ने देख लिया था कि नाग निकल रहा है, लेकिन मौसी फिर बोली नहीं कुछ, ठीक है, कि अगर बोली कुछ तो फिर हो सकता है कि मैं इधर उधर होऊंगा और वो काट लेगा। और इस चीज़ का मुझे पता नहीं चला था कि भाई मेरे ऊपर से सांप निकल गया। भाई साहब क्या इज्जत मिली थी मेरे उसको <laughs> कि भाई है ना, दूध रखाया गया था नाग के लिए और मुझे फिर अलग ही उस दिन अटेंशन मिली थी कि देखा सांप उसके <laughs> पैरों को छू के गया। Baan Ganga festival takes place annually in which of the following places in Maharashtra. Baan Ganga पर कहाँ पे होता है? पुणे, नासिक, मुंबई या फिर नागपुर में? <laughs> हाँ मुंबई, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। ठीक है, मुंबई में होता है आपका ये, ठीक। अब यार बाकी की तो आप कर ही लोगे। तिब्बतन न्यू ईयर कौन सा होता है? लोसर होता है, ठीक है। और लोक रंग कहाँ पे होता है? फाइव डे का फेस्टिवल होता है, कल आपको बताए थे। लोकों का रंग कहाँ पे चल रहा था? मध्य प्रदेश में, जहाँ खजुराहो फेस्टिवल, जहाँ तानसेन फेस्टिवल, जहाँ चैत्यागिरी विहार फेस्टिवल था। कंबाला बोट रेस है, कहाँ की कंबाला बोट रेस है? देख चुके हैं, कर्नाटक की है। स्वैग ही स्वैग था और क्या। हाँ, अपनी भगवान वाली फीलिंग, बिल्कुल वही वाली फीलिंग। अभी अभी भी पता है, अभी भी उस इवेंट को कोट कर दिया था जब भी नाग पंचमी आती है ना, वो उस दिन था वो हमारा। <laughs> ठीक है, नाम तो मैं नहीं बताऊंगा तुम्हें अपना, कुछ लोगों को तो पता है लेकिन ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा इज्जत मिलती है बेटा नाग पंचमी के दिन, अलग इज्जत होती है अपनी। The Sikh celebrate the Bandi Chhor Diwas which coincides with which Hindu festival. तो बंदी छोड़ दिवस ये मनाते हैं सिख लोग दिवाली के टाइम पे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। किसका मीनिंग होता है? आखिरी क्वेश्चन है, टू बॉयल किसका मीनिंग होता है? मेरी वाली भी सांप है सर। अच्छा हाँ, तो आंसर क्या होगा इसका? पोंगल होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलो बाकी के यार क्वेश्चन तो कर ही सकते हो, एक ही दो हैं। हाँ जी, तो भाई लेक्चर होता है ख़त्म। एंड uh, बाकी यार देखो संडे को करेंगे, टफ डेज तो होते ही हैं, जैसे कि मेरे लिए भी काफ़ी दो तीन दिन से टफ टाइम चल रहा है, है ना, कि मम्मी की भी थोड़ी सी तबीयत ख़राब चल रही है, बाकी क्लासेस भी देखनी पड़ती हैं और बाकी भी चैनल्स में क्लासेस, ये वो छोटे छोटे काम ये, ठीक है, तो एकदम हालत ख़राब हुई पड़ी है इस समय। ऐसा कुछ समझ नहीं आता, ऐसा लगता है सुबह उठो अब बस समेटने में फैला हुआ रहता है, समेटने में लग जाओ, ये करो वो करो, ये ये वो ये वो ये वो, ठीक है, बस शेड्यूल करने का भी टाइम नहीं मिलता क्योंकि ऐसे काम है ही नहीं जिसको शेड्यूल किया जा सकता है। और वही मैं सोच रहा था, ठीक है, तो कि आप लोगों से इस चीज़ को शेयर करूँगा कि भाई तुम लोगों को लग रहा होगा कि भाई सिलेक्शन हो जाएगा तो तब होगी बढ़िया लाइफ। आपको क्या पता हो सकता है जिसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि जो आप लाइफ अभी जी रहे हैं यही बढ़िया लाइफ है, यही बढ़िया टाइम है, इसी को एंजॉय करो। हो सकता है कि जब जॉब में जाए जाओ तो इससे बढ़िया टाइम, जॉब छोड़ो, हो सकता है ज़िंदगी में इससे बढ़िया टाइम आपको ना मिले कभी, ज़िंदगी में कभी इससे अच्छा टाइम ना मिले, ठीक है। आप एटलीस्ट अब दिन को शेड्यूल तो कर सकते हो, ये करना जब अब एक पॉइंट पे जैसे आप आगे हो जाओगे, ठीक है, तो शादी हो जाएगी, शादी तो चलो ठीक है मेरी भी नहीं हुई, लेकिन जैसे आप लोगों की शादी अगर हो जाएगी, जैसे चलो मान लो मेरी भी हो जाएगी अगर होगी तो, तो क्या होगा फिर कि और भी तो उस केस में आप शेड्यूल नहीं कर पाओगे चीज़ों को, कि फिर जब आप लाइफ में आगे बढ़ोगे ना, जब थोड़ा और बड़े हो जाओगे तो चीज़ें शेड्यूल वाली नहीं होती, एकदम से कोई भी चीज़ होगी एकदम से सारा बर्डन आप पे ही हो जाता है, है ना। अब जैसे कि अब मतलब पता चलता है कि भाई पापा क्या क्या करते थे, ठीक है, जैसे पापा अब नहीं है तो अब पता चल रहा है कि पापा क्या क्या करते थे, ये काम वो काम, इधर ये छोटे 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 जो काम हैं तो वो भी अब करने पड़ते हैं। तो उसके लिए आप शेड्यूल थोड़ी ना बना सकते हो कि कुछ भी हो सकता है, कुछ भी आ सकता है, तो ये थोड़ा सा होता है, ठीक है। आपका नाम परमार सर? नहीं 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 भाई, परमार मेरा नाम नहीं है, परमार मेरी कास्ट है। ईस्टर फेस्टिवल ये अंग्रेजों क्रिश्चियंस सेलिब्रेट करते हैं इसका, इसको। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ एक बार देखना, ठीक है। ओके ठीक है यार, पावर लगा दिया था क्या गलती से उस टाइम पे, थोड़ा सा वो वही डिस्टर्बेंस हो गया था ना, उसी की वजह से। विक्ट्री होगा, ठीक है, विक्ट्री होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, कल बताया भी था मैंने आपको। We want बहुत सर जल्दी जल्दी। अच्छा सुधीर बोल रहे हैं I love my, अच्छा सुधीर आप मैरिड हो क्या? काफ़ी लोग हैं यार यहाँ पे वर्किंग भी है, मुझे पता है। अब जैसे एक काफ़ी लोग, जैसे एक दो लोग मैं जानता हूँ पर्सनली भी, सब इंस्पेक्टर हैं सी I S F में, दो तीन लोग, कुछ लोग सी आर पी एफ में हैं, सी जी एल के थ्रू भी वर्किंग है काफ़ी लोग यहाँ पे, तो उन लोगों को पता चल रहा होगा आप लोगों को, है ना। Take rest sir, take rest यार, अगर हम रेस्ट कर लेंगे तो फिर काम कौन करेगा। पहले तो भाई ठीक था कि काम किया, रेस्ट किया, पापा हैं देख लेंगे, ठीक है, अपन को कुछ नहीं करना होता था। लेकिन अब तो सब कुछ करना है ना, अब हम नहीं करेंगे तो रेस्ट करने से थोड़ी ना हो जाएगा कि चलो भाई रेस्ट कर लेते हैं, काम तो अपने को ही करना पड़ेगा ना, चाहे अभी करो चाहे बाद में करो। Thanks भाई, thanks Komal, Tausif thank you भाई। शादी में बुलाओगे ना सर? हाँ क्यों नहीं, <laughs> अगर करेंगे तो ज़रूर बुलाएंगे। <laughs> ठीक है, करेंगे तो ज़रूर बुलाएंगे। ओल्ड मॉन्क पी लो, टेंशन खत्म। हाँ यार समझ तो रहे, फीलिंग तो हमें भी आ रही है। हाँ, लेकिन ये सब फालतू की चीज़ें मत करना, ठीक है, वो सब मेरे लिए छोड़ दो। <laughs> तुम ये सब मत करना, ओल्ड मॉन्क और न्यू मॉन्क ये सब। हम्म, अब ये ओल्ड मॉन्क न्यू मॉन्क करके क्या कर लोगे यार? ओल्ड मॉन्क चलो ठीक है, तुम बोल रहे हो ओल्ड मॉन्क से चढ़ा लो, तो ओल्ड मॉन्क चढ़ा लेंगे तो वही है ना कि थोड़े टाइम के लिए तो दिक्कतें नहीं दिखेंगी। दिक्कतें तो एग्जिस्ट कर रही हैं ना रियलिटी में, दिक्कतें तो रियलिटी में एग्जिस्ट कर रही हैं ना। तो जब होश में आएँगे तो दिक्कतें और बढ़ चुकी होंगी, <laughs> विसियस साइकिल में हम फंस जाएँगे। उसके लिए हमें फिर और ओल्ड मॉन्क पीनी होगी, फिर और प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी, तो हम अलग ही जोन में चले जाएँगे सर, ठीक है। हाँ, बड़े बड़े होते होते रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ती जाती है, बिल्कुल बात सही है। कोलकाता आ जाओ, दीदी से मिला दूँगा, खुश हो जाओगे। <laughs> हाँ, कुछ दिन के लिए छुट्टी यार, छुट्टी लेना तो चाहते हैं लेकिन दिक्कत पता है क्या है, अब डिफेंस वाला जो चैनल है वहाँ पे लड़के बोल रहे हैं कि सर ये वो हमने आपकी वजह से बैच लिया है, आप ज़्यादा दिखते नहीं हैं, तो वो भी करना पड़ता है यार। मतलब अभी समझ लो कि सुबह सी डी एस में क्लास ली, then फिर एयरफोर्स के लिए क्लास लिया, then army के लिए क्लास लिया। अब बीच बीच में ऐसा नहीं कि ब्रेक होते रहते हैं बीच में, जैसे कि बाकी जो काम होते हैं वो भी देखने पड़ते हैं। Then अभी आपकी क्लास ले रहे हैं, then current affairs record करना है, then कल के लिए देखना है कि कौन कौन सी क्लासेस होंगी, then फिर मम्मी को भी देखना है थोड़ा सा, है ना। अब टाइम भी मम्मी को हम ही को देना पड़ेगा, ये भी तो है कि नहीं, तो सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ती हैं। अच्छा, क्या बोलते हो, मटाल बोलते हो, मटाल किस चीज़ को? <laughs> हाँ हाँ <laughs> रशिया चले जाओ, हाँ हाँ रशिया भी जाएँगे घूमने। <laughs> गायत्री मंत्र ट्राई करो सर, इलेवन टाइम ज़रूर फ़ायदा होगा। Thank you Arpita ji. Shubhojit, पहाड़ घूमाओ। हम्म, पहाड़ घूम, हाँ यार पहाड़ सोचे तो हैं, अब सोच रहे हैं कि ये दो महीने वाला सीन है ना, उसको पहले कर लेते हैं, फिर सीजीएल ख़त्म कर लेते हैं, तब ये पहाड़ वहाड़ चलते हैं। पहाड़ में मेन ये है ना कि अकेले अच्छा भी तो नहीं लगता है, अकेले अच्छा भी नहीं लगता है ना कि वह अकेले, वो भी है थोड़ा सा। कोई नहीं, ये भी टाइम चला जाएगा। <laughs> सर आपका कोई सिबलिंग नहीं है? सिबलिंग है यार, वो भी इंडियन एयरफोर्स में है, तो वो भी अवेलेबल नहीं है, वो जॉब पे है, ठीक है। अब एयरफोर्स में घर से तो सर्व नहीं कर सकता है, तो हम्म। <laughs> लेकिन यार तुम लोगों से ना इंटरेक्ट करके बड़ा अच्छा लगता है, एक चीज़ तो है। अगर मुझे तो कभी कभी ये लगता है कि अगर मैं मतलब पढ़ाता ना होता, अगर तुम लोगों से इंटरेक्शन ना होता तो मेरा क्या ही होता। <laughs> कभी कभी किसी के मैसेज आ जाते हैं, ठीक है, अभी जैसे सी पी ओ का रिज़ल्ट आया तो थोड़ा खुशी हो गई कि हाँ भाई देखो मतलब ऑल इंडिया रैंक फोर आया, एट्थ आया, ठीक है। अभी फिर से ऐसा एक्साइटमेंट थोड़ी सी रहती है कि अभी कुछ नया अनाउंस करेंगे, कुछ नया करेंगे, तो वो थोड़ा सा लाइफ में क्या है, आ, थोड़ा सा एक्साइटमेंट रहती है उस चीज़ की। <laughs> हाँ। बाकी यार तुम लोगों को भी कभी लो फील हुआ करे, ठीक है। अब जैसे मैं तो शेयर कर देता हूँ तुम लोगों के साथ, तुम लोगों को भी होता होगा। वैसे तो मैं सी जी एल मेंस के टाइम पे मैंने ऑप्शन रखा था, मैं मेडिटेशन भी करवाता था, मैंने नंबर भी दे दिया था, पर्सनल कॉल भी कर लो तुम मुझे कभी, ठीक है, तो मैंने रखा था। अभी तो यार मैं नहीं रख सकता हूँ because मेरा खुद ही उतना टाइम नहीं मिल पा रहा, निकल पा रहा है कि मैं सुन सकूँ। लेकिन हाँ डेफिनेटली मैं सी जी एल से पहले आपका पूरा वो लूँगा, ठीक है। आप चिंता मत करिए, अगर आप मुझे इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं तो मैं भी आपको करूँगा, है ना, जिसको ज़रूरत होगी तो, ठीक है। अ, शशांक कुमार जी आपका भी चैट पढ़ लिया हमने। हाँ विवाह भी कर लेंगे। <laughs> आ, आ, विवाह से डर लगता है। हाँ, थोड़ा सा ये दिक्कत है। हम कोर्स में एनरोल कर रहे हैं सर, आप जीवन साथी <laughs> कर आपके लिए कन्या देखें। हाँ देखो वही कन्या। <laughs> आप पीसीएस लॉन्च कर दीजिए। हाँ वो भी लॉन्च करेंगे जल्दी, लेकिन कोई साथ में होना चाहिए। मैंने बोला भी था अगर कोई कोई किसी को जानता हो, भैया दीदी कोई भी, या फिर कहीं कोई पढ़ाता हो, है ना, एंड वांट्स अ प्लेटफॉर्म, तो मुझे कोई साथ में चाहिए। अकेले अब मैं <laughs> इस गाड़ी को कब तक कहाँ तक खींचूँगा, है ना, लिमिटेड खींच सकता हूँ, तो मुझे कोई साथ में चाहिए, क्योंकि यार एसएससी के साथ साथ अब बाकी डिफेंस भी हो जाता है, तो मुझे पता है मैं नहीं कर पाऊँगा। अभी मेरी वाट लगी पड़ी है, तो फिर पीसीएस का तो कोई वही नहीं, लेकिन अगर कोई साथ में होगा तो डेफिनेटली we can साथ में। गंधर्व विवाह कर लो, समझ रहे हैं बेटा, हमें भी पता है क्या मतलब होता है गंधर्व विवाह का, है ना। हाँ।
चलो भाई थैंक यू सभी को, है ना, आप लोग जुड़े आ, बिल्कुल Pranjal, Sheetal, Shubhra, Sudhir. Age, what's your age sir? <laughs> वो नहीं बताएँगे, कुछ चीज़ें तो सस्पेंस में होनी चाहिए ना, है कि नहीं? सारी चीज़ें जान लोगे तो फिर सस्पेंस क्या रहेगा। हाँ लेकिन आप लोगों से तो बड़ा ही है <laughs> मैक्सिमम लोगों से। हम्म, चलो भाई थैंक यू सभी को। हाँ बाकी आ, चलो ठीक है फिर। सोचा आज आप लोगों से बतिया लेते, लेकिन वही है ना, टाइम नहीं बतियाने का भी, अभी करंट अफेयर्स रिकॉर्ड वो सब करना है। चलो फिर कभी बतियाते हैं, ठीक है। चलो भाई थैंक यू सभी को, धन्यवाद। आ, मिलते हैं अगले टॉपिक में। कल शायद क्लास नहीं होगी, मंडे को ही होगी, बाकी संडे को आपका अनाउंसमेंट रहेगा ना। और लाइव क्लास में स्पीड कैसे इंक्रीज़ करें पवन यार, खुद ही लॉजिकल सोचो यार, लाइव क्लास में कैसे स्पीड इंक्रीज़ कर लोगे? थोड़ा लॉजिकल बात सोचो कि लाइव क्लास में स्पीड कैसे इंक्रीज़ कर लोगे। अब मैं जिस स्पीड से बोल रहा हूँ मेरे को फास्ट कर दोगे क्या? मेरे को कंट्रोल करने लगोगे? <laughs> रिकॉर्डिंग में होती है भाई फास्ट स्पीड, ठीक है। चलो भाई थैंक यू।